आनंद की बात दद्दा ने की। कल से मैं और मेरे साथ तमाम हिंदुस्तान के लोग आनंद में हैं। जब से सुबह हम लोग पंचतंत्र वन पर पहुँचे और मैं चाहूँगा थोड़ी तालियाँ बजाएँ, नीचे आलोक जी भी बैठे हुए हैं। और एक ऐसे जो कहते हैं ना कई बार कि एक को एक दो नहीं होते, एक को एक ग्यारह हो जाते हैं, तो यहाँ एक को एक एक सौ एक हो गए, उसमें शून्य बीच में कहीं से आ गए। आलोक जी ने
वो शून्य जो है वो शून्य शिव का है।
जी, वो शून्य शिव का है। तो आलोक जी जिन्होंने हिंदी में शिव तांडव स्त्रोत की रचना की, उसका अनुवाद किया और दादा की भावभंगिमाएं, दादा की आवाज़, उसने चार चाँद लगा दिए। दादा, ये कैसे लगा कि शिव तांडव स्त्रोत, क्योंकि रुद्राष्टक भी लोग पढ़ते थे, दो प्रार्थनाएँ हैं बहुत शानदार भगवान शिव की।
ये जो बाजू में मैं सफ़ेद कपड़ों में हूँ और ये काले सूट में है, हम दोनों गुरु भाई हैं और गुरु भाई तो बहुत से होते हैं, लेकिन प्रिय संजय जो हैं, मतलब एक हिसाब से ये देखा जाए तो पूज्य दद्दा ने 131 यज्ञ किए हैं और 131 यज्ञों में से 130 में मैं शामिल हुआ हूँ और 125 में हमारे प्रिय संजय भैया शामिल हुए हैं। तो जो शिवलिंग निर्माण की प्रक्रिया में पूरे देश भर में परम पूज्य दद्दा ने सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग निर्माण महारुद्र यज्ञ करते थे और तकरीबन 6 अरब के ऊपर शिवलिंग 131 यज्ञों में संपन्न करवाए हैं, बनवाए हैं। जैसे परम पूज्य आदि शंकराचार्य जी ने पूरे देश को 12 ज्योतिर्लिंग से बांधा हुआ था और हर हर महादेव का नारा लगाया था, वैसे पूज्य दद्दा ने इस देश के प्रत्येक नागरिक के नाम पे 4 शिवलिंगों का निर्माण कर दिया। मतलब 150 करोड़ लोग हैं अगर, तो 600 अरब शिवलिंग बनवा दिए। तो पूज्य दद्दा ने आदि शंकराचार्य जी के हर हर महादेव को घर घर महादेव के अंदर रूपांतरित कर दिया। तो ये जो शिव तांडव स्तोत्र है, इसको हम निरंतर सुनते थे कि जटाटवी गलज्वल प्रवाह पावित स्थले गले वलंब लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम, और इसकी विभिन्न विभिन्न बहर थी। कुछ लोग इसको रौद्र में गाते थे, कुछ लोग इसको शांत भाव से गाते थे, लेकिन जब धीरे धीरे परम पूज्य दद्दा के संपर्क में ये बात आई तो ये निकल के आया कि यह तो एक शिव की इतनी मांगलिक स्तुति है, उनके सौंदर्य की बात की जा रही है और वो उनके परम भक्त रावण के द्वारा करी कही जा रही। वो कैसे कही जा रही, कैसे निकला वो तांडव? तो कभी-कभी क्या होता है कि जब आप दुनिया में शक्ति का भी मद होता है, लेकिन सबसे खतरनाक मद होता है भक्ति का मद। शक्ति के मद में आदमी संसार को उठाने का प्रयास करता है, जगत को उठाने का प्रयास करता है, लेकिन जिसको भक्ति का मद चढ़ जाता है वो जगदीश्वर को उठाने का प्रयास करने लगता है।
तो शक्ति के मद के उपचार तो हैं, लेकिन भक्ति के मद के उपचार बड़े कठिन होते हैं। तो ऐसे ही भक्ति का मद कहीं महादेव के भक्त रावण को चढ़ा और उन्होंने विचार किया कि आज हम अपने गुरुजी को, लोग लोग तो दो भुजा वाले होते हैं, हम तो बीस भुजा वाले हैं, लोग एक सर वाले होते हैं, हम तो दस सर वाले होते हैं, और आज जो पूरे जगत को उठाए हैं, हम उनको उनके आसन सहित अर्थात कैलाश सहित उनको सर पे उठा के एक नया कीर्तिमान गढ़ना चाहते हैं, और ताकि लोगों को ये पता लग सके। तो वो उस मद में कि आज गुरु जी को भी हम अपनी भक्ति का, भक्ति की शक्ति हम दिखाते हैं गुरुदेव को अपने। तो वो उसी बहर में पहुंच गए। अच्छा, माता और पिता जगत जननी पार्वती बैठी थी महादेव शिव के साथ कैलाश पर। तो मां अपने बच्चे के मनोभावों को बिना बोले समझ जाती है कि इस बच्चे के मन में क्या है, और पिता बच्चे के मनोभावों को सन्नाटे नहीं शब्द के माध्यम से समझता है। तो मातेश्वरी समझ गई कि ये जो है ये मामला शिष्टता का नहीं है, ये मामला अशिष्टता का है कि आपको अपने माता पिता, आपको अपने गुरु को आप आसन सहित उठाने की चेष्टा के लिए यहां चले आ रहे हैं ताकि आपकी भक्ति प्रमाणित हो जाए। किसके सामने? जगत के सामने नहीं, जगदीश्वर के सामने। तो वो आए, उन्होंने कहा कि देखिए ये आपकी भक्ति का शक्ति का प्रमाण है भाई, और कि ये आज आपको ही सर पे उठा के रखने के लिए चेष्टा से चले आ रहे हैं। तो महादेव शिव जो कि वो जानते हैं कि सेवक के अहंकार को पुष्ट कर देना चाहिए और भक्त के अहंकार को नष्ट कर देना चाहिए। ऐसी उनकी प्रक्रिया होती है कि जब सेवक का अहंकार हो तो उसको पुष्ट कर दो तो आपकी सेवा में सुविधा हो जाती है, लेकिन भक्त का अहंकार हो तो उसको नष्ट कर दो तो उसकी भक्ति में और बढ़ाव हो जाता है। तो महादेव शिव ने अपने सिर्फ एक अंगूठे का, पैर के अंगूठे का हल्का सा दबाव बढ़ाया और रावण जो अभी तक अपने दोनों हाथों को लेके जड़ में पहुंच चुके थे, उठाने का प्रयास कर रहे थे और उनका हाथ उसके नीचे दब गया और वो पीड़ा से, तो जब पीड़ा होती है, ताड़ना होती है, जिससे तांडव की उत्पत्ति हुई, तो अब उस पीड़ा से, खास करके अगर किसी दूसरे से पीड़ा मिले, तब तो व्यक्ति अशिष्टता का प्रलाप कर सकता है, लेकिन जब अपने आराध्य से पीड़ा मिले तो फिर चिरोरी पे उतर आता है। और वो चिरोरी मतलब फिर उनके रूप और सौंदर्य की के जब अपन कहते हैं ना, मम्मी आज आप मारोगी तो नहीं, कितनी अच्छी लग रही हो, कितनी सुंदर लग रही है, नहीं हमने होम, हमने होम नहीं, होमवर्क नहीं किया हमने, मम्मी हमको प्लीज मारना नहीं, अपन जी करते हैं ना, देखो आपका कितना अच्छा चश्मा आज मम्मी आपका कितना अच्छा लग रहा है। तो ये तमाम चीजों मम्मी कहते हैं कि बकवास नहीं, बदतमीजी नहीं, ले उस समय वो तमाम, तो वो वही उसी में देवाधिदेव महादेव के उस सौंदर्य की चर्चा करने लगे। और जब उस सौंदर्य की चर्चा हुई, और चूंकि वो संस्कृत में है, इतनी अद्भुत स्तुति है, मांगलिक स्तुति है कि जहां पर उनके श्रृंगार, उनकी शक्ति, उनके सौंदर्य, तमाम चीजों की वो बात कर रहे हैं। तो मुझे लगता था कि ये इतना अच्छा है, और लोग कहते हैं कि इनके उच्चारण से अगर इसका पाठ लोगों को कंठस्थ हो जाए तो लोगों के वाणी दोष भी दूर हो जाते हैं। तो लेकिन इतनी विलक्षण अद्भुत स्तुति जो है, जो कि प्रत्येक कंठ और प्रत्येक कान में पड़नी चाहिए, भाषा की कठिनाई के कारण वो सिर्फ कान तक ही सीमित हो पा रही है, लेकिन कंठ में नहीं उतर पा रही है। तो ऐसे ही बैठे-बैठे एक दिन हमने प्रिय आलोक को फोन किया, क्योंकि आलोक का लिखना मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो भाव प्रधान लिखते हैं, जो चाहे वो माता-पिता के बारे में लिखें, चाहे वो रिश्तों के बारे में लिखें, वो भाव प्रधान लेखक हैं। वो उनकी, तो मैंने एक दिन इन्होंने इनसे चर्चा की कि यार हमको लगता है कि ये जो संस्कृत की शिव तांडव स्तोत्र है, इसका हिंदी में आना चाहिए, लेकिन बिना बहर तोड़े, उसी बहर में जो, जिस बहर में अक्सर हम लोग सुनते आ रहे हैं, युगों से सुनते आ रहे हैं। तो आलोक चूंकि विलक्षण प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं और अद्भुत उनके अंदर क्षमता है, और परम पूज्य गुरुदेव की कृपा से, परम पूज्य महादेव की कृपा से वो उसी बहर में उनकी कलम से उतर के आ गए, और जो उनकी कलम से उतरे तो हमारे कंठ में उतर गए, हमारे कंठ में उतरे तो आपके कर्ण में पहुंच गए। तो ये कलम, कंठ और कर्ण के बीच का तालमेल है जो निकल के आ गया।
दादा उसकी कुछ पंक्तियां सुना दीजिए ना, हिंदी वाली। तो आलोक जी सुन सकते हैं?
नहीं, आप सुन के तुम, तुम dakhal वाले, तुम हाई टेक जमाने में बैठ के मुंह से सुन रहे हो, दिखाओ अगर आपके पास जो हो तो।
आप, आप, आप अगर सुना देंगे दादा।
नहीं, हम तो सुना, हम तो जो सुना रहे हैं ये शिव स्तुति के वो सब टेक्स्ट हैं। टेक्स्ट तो हर आदमी सुन रहा है, लेकिन जो सब टेक्स्ट है कि सत्य, आप शब्द सुन रहे हैं, लेकिन अभी हम जो आपके साथ साझा कर रहे हैं वो सत्य साझा कर रहे हैं कि इन शब्दों की यात्रा कहाँ से हुई, वो इस सत्य के माध्यम से हुई। तो हमने तो सत्य साझा कर रहे हैं और तुम शब्द में अटक रहे हो यार, और शब्द में अटक रहे हो तो फिर शब्द सुन लो, यहाँ पे स्क्रीन लगी है कि जटाओं में है जिनके जल प्रवाह मात गंग का, गले में जिनके सज रहा है हार विश्व जंग का, ढमट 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 डमरू कह रहा शिवाय शिवम, तरल अनल गगन पवन धरा धरा शिवाय शिवम।
लेकिन ले, लेकिन दादा
वे नंदनी के वंदनीय नंदनी स्वरूप है, वे तीन लोक के पिता स्वरूप एक रूप है। कृपालु ऐसे हैं कि चित्त जप रहा शिवाय शिवम, तरल अनल गगन पवन धरा धरा शिवाय शिवम। तो ये उसमें है, लेकिन पूरे सत्ता सत्रह श्लोक हैं जो उसके अंदर आए हैं।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.